And welcome to channel knowledge of pharmacy. Paracetamol 1000 mg यानी 1000 मिलीग्राम टेबलेट का आज हम रिव्यू करते हैं। तो इसमें जो स्ट्रेंथ है 1000 mg, तो 300 mg यानी 300 मिलीग्राम या ती, थ्री हंड्रेड एम जी तुरंत यानी इमीडिएट इमीडिएट रिलीज हो जाती है, यानी जैसे खाते हैं तुरंत ये रिलीज हो जाती है। और वहीं 700 एम जी यानी seven hundred M G S R यानी सस्टेन रिलीज यानी धीरे धीरे 12 घंटे तक रिलीज होती रहती है, इसलिए ये 12 घंटे तक असर देती है। वहीं ब्रांड नेम की बात करें तो Nexpar S R one thousand, P M one, Pyrigesic one thousand. तो ये कुछ ब्रांड नेम है जो भी सरलता से आपको मिल जाएं वो आप ले सकते हैं। वहीं हम देखते हैं कि ये कैसे कार्य करती है। तो ये ब्लॉक कर देती है chemical messenger that cause pain, inflammation and fever. जो केमिकल मैसेंजर जिम्मेवार होता है फीवर के लिए, दर्द के लिए और सूजन के लिए, उसको ये ब्लॉक कर देती है, यानी प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ये इनहिबिट कर देती है, रोक देती है। तो इस तरीके से कार्य करती है। वहीं देखते हैं डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रयोग में लेते हैं। तो फीवर एंड पेन एसोसिएटेड, मतलब बुखार और दर्द से, दर्द में इसको प्रयोग में लिया जाता है, यानी दर्द और बुखार में। वो बुखार जैसे malaria, dengue, chikungunya, malaria, dengue, chikungunya, क्योंकि इसमें जो है वो जो पैरासीटामॉल जो है 500 हंड्रेड एम जी लेते हैं तो चार चार घंटे पर यानी लेना पड़ता है, टी डी एस दिन में लेना पड़ता है, तो इसको ये 12 घंटे तक इसका असर रहता है। तो उसमें डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं या अदर इन्फेक्शन में भी दिया जाता है। पोस्ट ऑपरेटिव पेन यानी ऑपरेशन के बाद जो दर्द होता है उसमें भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। और जो है नी पेन एवं ऑस्टियोआर्थराइटिस यानी ऑस्टियोआर्थराइटिस के घुटनों के दर्द में भी ये प्रयोग में लिया जाता है। और भी जो दर्द होता है उसमें डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। वहीं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो स्टमक पेन यानी पेट में जो है दर्द हो सकता है, नोजिया, मितली या वोमिटिंग, उल्टी हो सकती है। तो ये कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। वहीं प्रिकॉशन की बात करते हैं तो लीवर, किडनी या ब्लड, ब्लड थिनिंग मेडिसिन जिनको चल रही हो, यानी लीवर किडनी से संबंधित प्रॉब्लम हो या खून पतला करने वाली मेडिसिन चल रही हो तो डॉक्टर से जो है बता दें या डॉक्टर से अपनी हिस्ट्री बता दें। ब्रेस्ट फीडिंग या प्रेगनेंसी हो तो डॉक्टर से बता दें। अल्कोहल अवॉइड ड्रिंकिंग, जब ये मेडिसिन ले रहे हो तो अल्कोहल, अल्कोहल को अवॉइड करना चाहिए। और डोजेज की बात करें तो वन टैबलेट बी डी यानी एक टैबलेट सुबह एक टैबलेट शाम, क्योंकि 12 घंटे के बाद देना है, यानी 24 घंटे में इसको दो बार देना है। वहीं ये सूटेबल होता है पेशेंट के रिस्क फॉर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कॉम्प्लिकेशन मतलब जो गैस्ट्रिक इरिटेशन होता है वो ये कम करता है, क्योंकि ये जो है दो तीन टाइम तो लेना नहीं होता है, बारह घंटे में एक ही बार लेना होता है, तो इसलिए ये जो है अच्छी होती है और ये डॉक्टर जब प्रिस्क्राइब करें तो आपको लेना चाहिए। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।